हाई दोस्तों आज हम एड़ फ्लास प्लेयर पे हम सिखाएंगे कि किस तरह से हम वेफसेट के लिए आड़टाइजमेंट बियानर बनाते हैं है तो चलिए मैंने यह पहले से बना के रखा हुआ था यह तो हम देखते हैं यह किस तरह से काम करता है यह दिखे मैं प्ले कर रहा हूं है तो कुछ इस तरह से काम करेंगे तो इस तरह से बैनर बनते हैं तो इसी तरह से हम एक अलग बैनर बनाएंगे यहां से तो फाइल पर जाएके new click करेंगे करने के पाद यह action script में रहेगा और तो इसके बाद हम width और height change करेंगे मैं इसको 1920 रख रहा हूं यहां पर width और height 1080 रख रहा हूं 1080 pixel रख रहा हूं और background white बाकी सब default रहेगा उसके आद ओके और यह थोड़ा इसका प्रिव्यू है थोड़ा कम कर लेते हैं इसको 25 परसेंट में रख रहे हैं कि अब को सबसे पहले हम एक image लेंगे में यहां पर ड्राग करेंगे इसको थोड़ा उपर कर लेते हैं इसको मिनिमाइज करके एक image में यहां से ले रहा हूं कि इसको ड्राग क्या मैंने अब ड्राग करके यहां पर पर छोड़ा यह import हो रहा है यहां से कि यह लिजें यह image आ गया पर तो मैं चाहता हूं यह image निच्चे से उपर आया है मतलब निच्चे से यह वाली जो फ्रेम है वाइट कले की बैक्ग्राउंड है वहां से तो मैंने यहां निच्चे रखा हुआ है यहां पर जो आप देख रहे हैं जब हम 30 में जाएं पहलता हम यहां से एक इंसर्ट की फ्रेम कर रहे हैं तो मैं चाहता हूं कि यह यह यहां पर जब है यह वाली डॉट तो यह image निच्चे है लेकिन जब 30 पे जो की फ्रेम है वहां पर जब जाएगा तो यह फोटो अपने बैक्ग्राउंड में रहेगा मत लुट कर रहा हूं मैं इसको अपर में अबड़न जब 20 अब तो यह यह इमेज यह हरे ना चाहिए एंद देखे किस तरह से यह काम करता दें आप उनीचे और तो यह इस तरह से काम करेगा अब मैं अब चाहता हूं कि यह जो में हमारा नीचे से उपर जाए जाए तो हमें इसके उपर क्लिक कर रहा हूं तो देखिए अब हम इसको प्ले करेंगे तो यह किस तरह से उपर जा रहा है देखेंगे तो कंट्रोल पर क्लिक करके प्ले करेंगे करेंगे इस तरह से फिर से प्ले करना हूं देखिए इस तरह से इमेज निचे से उपर जाएगी तो यह हमारा तयार हो गया है इसके बाद एक नए लेयर पर हम काम करें कुछ टेक्स्ट हम यूज करेंगे तो यह जो नीचे है न्यू लेयर इस पर क्लिक करेंगे तो लेयर टू पर हम काम करेंगे तो इस पर क्लिक करेंगे करें तो यह एक से हमने टेक्स्त लिएर डूender का ब्लांक की फ्रेम है इसमें सब्सक्ति टिस्प्ले ने करेंगे तो हम टेक्स्त लिखना स्टार्ट करते हैं यहां तो सब्सक्राइल हम क्या करेंगे यहां पर desarrollo करेंगे तो यहां पर इंसेट की फ्रेम उसके बाद टेक्स्ट लिखेंगे ऐसा फोटो इसलिए हट गया कि इसके जो लेयर वान पर जो इमेज है तीस के बाद इसका कोई भी डेटा नहीं है इसलिए इमेज हट गया हम उसको लाश्ट में हम वहाँ पर कुछ फ्रेम यूज़ करेंगे तो अपने आप इमेज आ जाएगा तो फेल मैंने टेक्स लिखा वेलकम टू माई चैनल लिखने के बाद मैं इसको सिलेक्शन टूल सिलेक्ट करके इसको मैं ड्राग कर रहा हूं फ्रेम से बाहर रख रहा हूं इसको ताकि यह फ्रेम के बाहर से फ्रेम के अंदर आए तो मैं चाहता हूं यह जो टेक्स्ट है यह साथ सेकिंड जो हमार साथ पर तो वहाँ पर आके यह रहे तो सौरी साथ कहीं गलत हो गया यहां पर की फ्रेम राड नहीं हुआ इंसर्ट कि फ्रेम कहीं पर गलती हो गया है इसलिए है यह हो रहा है यहां पर कि तो होना नहीं चाहिए कि देखे मैं यह निचे वाली जी इंसर्ट कि फ्रेम तो यहीं में जा गया अग्या कि यह क्यों नहीं काम करा कहीं पर गलती होगे देखते हैं कहां पर गलती हुई कि यह तो यहां पर की फ्रेम है साथ पर जाना कि यहां पर इनसर्ट करते हैं की फ्रेम है जटेब हुआइ हैani यहां पर हमने की फ्रेम्हेंन युज किया यहां पर और हमको मतल्ब हमें इंसर्ट की फ्रेम करना था हमने इप नीचे इंसेट की फ्रेम इसी वज़े से नहीं हो रहा था है अब लीजी यह हो गया तो 30-10 पे टेक्स्ट भार बार में फ्रेम के बाद में 60 पर जो टेक्स्ट है वह तो देखिए हम क्लिक कर रहे हैं यह भार है तीस पे साट पे फ्रेम के अंदर है यह टेक्स्ट अब इसको प्ले करके देखते हैं और इसमें हम क्लासिक ट्विन यूज नहीं गया इसलिए यह ड्राग होके नहीं जा रहा तो प्लिक करके इस पे क्लासिक ट्विन यूज करते हैं अब देखते हैं प्ले करके कंट्रोल प्ले अब देखिए आप सही हो गया इसमें इमेज हट रहा है क्योंकि जो लेयर वान पर हमारा फ्रेम नहीं है बिल्कुल भी यहां तक खाली है तो हम इसमें फ्रेम करेंगे इसमें सिर्फ इंसर्ट फ् प्ले कर रहे हैं अब देखिए आपका आग्या इमेज अब प्ले करके देखते हैं अब देखिए और इज हमने बनाया यह बैनर थोड़ा हम बढ़ा देते हैं आग तक कि नबे तक रखते हैं कि यह आटोमेटिकली प्लेयर होता रहता है आटोमेटिली तो नीचे एक लूप है मतलब जैसे रिपीड होता रहता है अगर आगे नहीं बढ़ाएंगा तो इतना फास्ट होगा यह स्पीट की लोग देख नहीं सकेंगे मतलब क्या लिखा हुआ तो इसले हम थोड़ा आगे बढ़ा देता हैं तो यह हमारा जो एक विए रहे यह तैयर होगी है अब हम क्या करेंगे थोड़ा टेक्स्ट में थोड़ा मतलब जैसे रूटेड होके आना चाहिए उस तरह से करेंगे तो हम यहां से रूटेड करवाएंगे तो प्लॉक्वाइज हम रूटेट कराएंगे और उसके साइड में जो ये नंबर में कर रहा हूं रूटेशन काउंट है कितनी बार रूटेट होना चाहिए तो मैं इसको बारा पर रख रहा हूं तो ये रूटेट बारा टाइम रूटेट हो जाए हैं तो अब देखते हैं प्ले करके अब प्ले कर रहा हूं तो ये इस तरह से बारा टाइम है रूटेट होके ये अपने ज्यादा पर है तो इस तरह से हम बैनर बना सकते हैं कि तो अब हम इसको सेब करेंगे कि तो फाइल पर जाएंगे और इसको हम प्पभ्लीस प्रीव इह रहा है देख हैं प्पभलीस प्रीवियु में देख ZYAYAD भीकिकि फ़गा क्पट्प छोटा कर देतें इसको यह लेजिए जण कर रहा हूं है ज्मालब करते हिए वह पर कि इसरी वेबसेट में नहीं यह आप अगर चाहत अपने वीडियो के लिए भी आप बना सकते हैं कुछ अनिमेंटेड अनिमेंटेड टेक्स्ट भी डाल सकते हैं आप कि एक्सपोर्ट में जाएंगे एक्सपोर्ट मूब भी भी कर सकते हैं या अगर आपको इमेज चाहिए तो इमेज भी कर सकते हैं तो मैंने सेव याज कर रहा है इसको अगर इसमें भी आप सेव कर सकते हैं और बात में चेंज करना है तो आप इसमें फ्लास फ्लेयर पर रख सकते हैं और अगर आपको इमेज में रखना है इमेज भी कर सकते हैं पब्लिस करना है तो पब्लिस भी कर सकते हैं कि एक स्पोर्ट इमेज में रख रहा हूं तो यह राज सेव करता है मैं नहीं आपर और इसके बाद इसको क्लूज कर रहा हूं तो यह वाली फाइल है हमारी एक इमेज की तरह से रह रहा है इमेज झाल प्रेब कार रहा हुं एक राज सेव कर रहा हुं यह रहा है झाल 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 हाई दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको बहुत बहुत अच्छा लगा होगा या तो फिर इस तरह के वीडियो और भी आप देखना चाहते हैं तो प्लीज प्लीज मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब किजिए सब्सक्राइब करने के लिए आपको ये जो सब्सक्राइब बटन है इसके उपर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आप मेरे यूटूब चैनल पर सब्सक्राइब हो जाओगे धन्यापबाद झाल झाल